नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का Quality in Fact for UPSC Net के मेरे इस YouTube चैनल पाँ दोस्तों लास्ट यर के सेशन में हमने previous year question paper का जो second paper है पूरे के पूरे हमने solve कर लिये थे third paper में हमने September 2013 तक के paper solve कर लिये थे अब उससे आगे के paper इस session में मैं solve करूँगा अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे like करें दोस्तों के साथ share करें तो दोस्तों सबसे पहला question है राजनितिक सिधान की अवनती के लिए निमलिखित में से कौन सा कारक उत्तरदाई नहीं है जो उत्तरदाई नहीं है वो आपको बताना है पॉजिटिविज्म विल्कुल पॉजिटिविज्म पॉलिटिकल थियोरी के डिकलाईन से रिलेटिड है डेविड इस्टन इसको कारण माना है इतिहास वाद को डेविड इस्टन और जर्मीनो दानते ने कारण माना है और नेतिक सापेकश्वाद को भी पॉलिटिकल थियो है हमारा जो भी वैल्यूज है उसको अम रिशर्च के अंदर नहीं लाएंगे उससे बिल्कुल सेपरेट रहेंगे तो यह पॉलेटिकल थियूरी के डिकलाइन का कारण बनता है लेकिन जो वैचारिक बहुवाध होता है पॉलेटिकल जो आपका बहुवाध होता है उसके से जादा महत्तों मिलेगा तो यह वेचारिक बहुनुवाद नहीं है तो इसका सही आंसर है डी इसका राइट आंसर है Q2. नवुदारवाद इन में विश्वाश नहीं करता है सबसे पहले नहीं करता है वो आपने बताना है Deregulization का मतलब है कि जो आपकी पहले से नीतिया बनी है उन नीतियों को change करना market के according तो बिलकुल नवुदारवाद इसमें विश्वाश करता है De-Bureaucratization यानि कि जो bureaucracy के पास शक्तियां है उसको कम से कम करना ताकि अधिक से अधिक स्वतनतरता लोगों को मिल सके वी निवेश – Disinvestment करना तो Disinvestment कौन करेगा यहाँ पर? Disinvestment करेगा सरकार सरकार के पास जितनी भी कंपनिया है वो private sector को दी जाए यही है नव उदारवाद के बेसिक के यहाँ पर Assumption Statization का मतलब क्या होता है? कि राज्य की जो सरकार होगी उसका दबदबा होगा राज्य की सरकार का दबदबा होगा पूरी मार्केट पे पूरे political system में इसकी बात नव उदारवाद बिल्कुल भी नहीं करता है तो डी इसका सही आंसर है किसने कहा है करारोपन बलात श्रम के बराबर है? दोस्तों यह बात कही है Robert Nogic ने Robert Nogic tax के बिल्कुल खिलाप है वो बोलते है कि tax बिल्कुल नहीं होना चाहिए क्योंकि जो मेहनत करता है यह उसकी मेहनत का परिणाम है इसलिए उससे इसको छीना नहीं जाना चाहिए Question No.4 इसमें आपको लेखक को उनकी पुस्तकों के साथ मैच करना है तो सबसे पहली पुस्तक है Richard, जो लेखक है Richard Lowenthal Richard Lowenthal ने लिखी है World Communism World Communism इन्होंने बुक लिखी है और Benjamin L. Schwartes ने बुक लिखी है Chinese Communism and Chinese Ideology in Flux Edgar Snow की बुक है Red China Today और सबसे लास्ट में बसते है Richard H. Solomon इन्होंने लिखी है Mao Revolution and the Chinese Political Culture तो इसका सही अंसर यहाँ पे होगा A A इसका correct answer है Question No.5 विचार धारा को किसने इस रूप में परिभाशित किया है विचारों का समूह जिसके द्वारा व्यक्ति संगठित सामाजिक कारे के लक्षे तथा सादमों को स्थापित करते हैं स्पष्ट करते हैं और उसे उचित सिद करते हैं इस पर ध्यान दिये बगेर इस पर ध्यान दिये बगेर कि क्या ऐसा कारे दी गई सामाजिक द्रिवस्था को बनाए तो इसका क्या मतलब है कि जो पॉलिटिकल आइडोलोजी है वो ध्यान देती है सोशल सिस्टम के उपर की किस टाइब का सोशल सिस्टम है और किस टाइब का हमें चाहिए तो ये बात की है नियो माक्सिस्ट मार्टिन सैली करने नियो माक्सिस्ट मार्टिन सैलीगर के ये शब्द है और जहां पे भी मतलब इस तरीके की क्रिटिकल आलुचना की जाती है आप बिल्कुल समझ लो कि क्रिटिकल थियोरी से ये रिलेटिड है और क्रिटिकल थियोरी का मतलब है कि वो नियो माक्सिस्ट है Critical theory को नियो माक्सिजम का भी नाम दिया गया है Question number 6 यहाँ पे अभी कथन और कारण दिये हैं देखते हैं राजनितिक दार्शनिक, राजनितिक सिधान्त वेता होता है यहाँ पे बोल रहे हैं जो राजनितिक, जो पॉलिटिकल फिलोस्पर होता है वो एक पॉलिटिकल थियोरिस्ट होता है समस्त राजनितिक सिधान्त वेता अनिवार्य तोर पर राजनितिक दार्शनिक नहीं होता है तो दोस्तों यह question आपका when diagram से easily आएगा तो यहाँ पे मैं मेरे पास यहाँ पे कोई tool नहीं है जिसके दौरा मैं आपको यहाँ पे बता पाऊं तो इसका सही answer आएगा A अगर आपको इसके बारे में अच्छे से जानना है कि इसका answer A कैसे है तो आप मेरा when diagram वाली वीडियो देख सकते हैं उसमें मैंने easily explain किया है इसको किसने कहा कि श्रम शक्ती श्रमिक के मस्तिष्क मास पेशी तथा नसो के बराबर है यानि कि जो labor force है वो श्रमिक के पूरे जो जिस्म है पूरी उसकी मस्तिष्क उसकी सोचने की क्षमता है उसकी मास पेशी है उसके बराबर है तो ये बात की थी लैनिन ने और इसके द्वारा वो बताना चाहते थे कि जब एक श्रमिक के मस्तिष्क मास पेशी तथा नसों के बराबर अगर श्रम शक्ती है तो यहाँ पे पुझी पतियों को ज़्यादा लाब नहीं मिलना चाहिए बलकि श्रमिकों को मिलना चाहिए प्लेटो का पुनह प्रगटन इसमें पाया गया है प्लेटो का पुनह प्रगटन मतलब प्लेटो को किसने फोलो किया है सेम जैसा कि प्लेटो कर रहे थे आदर्श राज्य की कि आदर्श राज्य होगा वैसे ही यहाँ पे देखो सर थोमस मूर इन्होंने यूटोपिया बुक लिखी है और इसमें एक आदर्श राजी की इन्होंने स्थापना की है जिसमें किसी भी प्रकार का शोशन नहीं होगा समाज के अंदर और यही थोमस मूर थे जिन से शुरुआत होती है यूटोपियन सोशलिस्ट की जिसके अंदर बाद में जुड़ते हैं सेंट साइमन, चा अपना करता है और बेकन का निव अटलांटिस भी तो इसका मतलग इसका करेक्ट आंसर है डी उप्यूप सभी अरस्तु के संबन्द में कौन सा कथन सही नहीं है एरिस्टोटल पुरुष स्वभाव से असमान है ये क्या बोल रहे हैं पुरुष स्वभाव से असमान है बिल स्वभाव से पुरुषों के अधिनस्त होती है, बिल्कुल इन्योंने स्टरियों को निम्न दर्जे का माना और स्टरियों को मता दिकार देने के ये बिल्कुल भी पक्ष में नहीं थे दास्प्रता उचित सिद्की गई, बिल्कुल इन्होंने उचित सिद्की गई है क्योंकि यह दास के लिए श्रेष्ट स्थितिया नहीं दिलाती, यहाँ पे देखो नहीं दिलाती, क्योंकि यह श्रेष्ट स्थितिया दिलाती है, यहाँ पे नहीं बिल्कुल गलत है, तो इसक ने सहायता की अब ये जो आपका जैम जैस मिल है जैस मिल ने क्या है उपयोगिता वाद में संशोधन किया और यहां पर देखिया आप श्रीमती हैरियट टेलर जो है पहले ये इनकी एकेडमिक फ्रेंड थी इनकी शादी किसी और से हुई थी लेकिन इनके जो हजमेड है उनक पहले जैस मिल को मानबता वादी बना दिया था और इसी कारण क्या होता है कि जैस मिल नारी वादी बन जाते हो नारी को मता दिखार देने के पक्षन हो जाते हैं तो इसका सही आंसर है बी Q11. Hobbes के लिए Felicity का अर्थ है आनन्द बिल्कुल नहीं उन वस्तूओं को जिनको आदमी पाने की समस्त की समय समय पर इच्छा करता है पाने में निरदर सफलता पाता है फैलिसिटी का मतलब ही यही है कि व्यक्ति जिनकी कामना करता है जिनको पाना चाहता है उनको पा भी लेता है तो तब ही उसे आनन्द मिलेगा तब ही उसे क्या मिलेगा फैलिसिटी मिलेगा यदि किसी चीज को पाने की उसने आशा रखी है और वो उसे नहीं मिलती है तो उ यहाँ पे क्या बोल रहे हैं? स्वफलता के साथ स्वप्रेम तथा सहानु भूती को सामजस्य पूर्ण बनाया है. ये कथन किसका है? ये कथन है जौन लोग का, इन्होंने प्राकृतिक अवस्था की बात की थी, कि प्राकृतिक अवस्था कैसे शांति पूर्ण थी? शांति इसका खंडन है, जो लोग ने निबन लिखा था concerning human understanding, इसके अंदर इन्होंने क्या किया है? इन्होंने सर रोबर्ट फिल्मर की पैट्रियार्का का, जो रोबर्ट फिल्मर की पैट्रियार्का था, उसके अंदर इन्होंने क्या बोला था? रोबर्ट फिल्मर ने ये बोल र को पटती है हम ढिमाग से समझ सकते हैं लेकिन है आपको पता है जान लो को अनुभाव का पिता वो लघाता है तो यह क्या बोलता है कि नहीं जो ग्यान है हमें वो रैशनेlli आपा का ग्यान होगा सुनगने से ग्यान होगा देखने से पतलब इंद्रिय ग्यान को यह महतुद देते हैं जौन लोक कि और इन्होंने रोबर्तलिमर की पैट्रिय का विरोद masculine समाज के रणनदी को दो सिधांतों पर दारी होना चाहिए समाज की जो रणनीती की तरह विचार है यह या तो विवेकानन कर सकते हैं या फिर आपके महात्मा गांधी जैसे दार्श निक कर सकते हैं नीचे देखिए राम मन हमर रॉय बिलकुल नहीं पी आरम बेड कर सावर कर बिलकुल नहीं यह है महात्मा अर्विन महरिशी अर्विन्दो घोश भी इनको बोला जाता है तो इन्होंने जो पॉंडिचेरी से अपना जर्नल प्रकाशित किया था उसके अंदर इन्होंने ये बात की थी M.N.ROY की गतिवीदियों घटनाओं के आरोही क्रम को आपने यहाँ पे लिखना है कि कौन-कौन सी गतिवीदिया कब-कब उन्होंने की सबसे पहले देखो उगरवादी कौंग्रेसी लीग कौंग्रेसियों की लीग की गठन यानि रेडिकल कौंग्रेस का गठन उन्होंने कब किया था 1940 के अंदर भारतिय पुनर्जागरण आंदोलन का प्रारम उन्होंने कब किया जब उगरवादी कॉंग्रेसी लीग रेडिकल जो कॉंग्रेस पार्टी उसका विगठन हो जाता है कॉमिंटंग से बाहर उनको निकाला गया है 1926 के अंदर जब उनका स्टालिन के साथ मतवेद ह हो जाता है सब ताहिक पत्रिका इंडिपेंडेंट इंडिया इन्होंने लिखनी शुरू की थी 1937 के अंदर तो इसका यहां पे सही आंसर होगा 3412 2014 के लिए US राष्ट्पती के रूप में निम्लिखित में से किसे चुना गया था फूर्थ टाइम जो इलकठ हुए राष्ट्पती के रूप में वो कौन है वो है फ्रैंकलिन्दी रूज्व इसके बाद 1951 में 1951 के अंदर 22nd Amendment लाया जाता है और उसके द्वारे ये निरधारिक किया गया था कि कोई भी राष्टपती दो बार से जादा राष्टपती युएस का नहीं बन पाएगा Q17 उदार लोकतंत्रों में लोकतंत्रिक मोल्य आदर्श के रूप में व्यापक स्विक्रिती पाते हैं परन्तु इसके साथ ही प्रतिनिधी लोकतंत्र की मोल संस्थाओं की कारे कारिता की नागरिक गण आलोचना करने लगे हैं बिल्कुल आलोचना करने लगे हैं तो यह बिल्कुल यहां पे सही है आर देखते हैं सरकार में घटता हुआ विश्वास अब देखो कारेकारिता की नागरिगण आलोचना क्यों करने लगे हैं क्योंकि सरकार में घटता हुआ विश्वास राजनीतिक संस्कृति की अवस्थि प्रकट करता है और इस तरह से आपसी लक्षे प्राप्त करने में राजमीतिक प्रणाली क्षमता से कम करता है तो ये दोनों ही A और R दोनों से ही है और R A का सही स्पष्टिकरण है नागरिग गंड लोकतंत्र के आलोचना क्यों करने लगे है उसका बहुत यच्छा अब देखो भारत में सब से युएस के अंदर सबसे ज़्यादा कठोर संविधाने इसमें अभी तक 27 ही संशोधन हो पाए है भारत के अंदर सेमी फ्लैक्सिबल है कुछ प्रक्रिया कठोर है कुछ नर्म है फ्रांस के अंदर आपको पता है सेमी प्रेजिडेंशल सिस्टम ह तो यहाँ पे भी थोड़ा कठोर है और थोड़ा नम है लेकिन UK के अंदर अलिखित संभिधा ने इसके अंदर easily संशोधन किया जा सकता है तो इसका सही आंसर है B UK राश्ट्रपती प्रणाली के संबंध में USA के किस राश्ट्रपती ने कहा केवल एक व्यक्ति की गलती संपूर्ण राश्ट्र के लिए विपदा ला सकती है तो ये बात की थी जिमी कार्टर ने ये बात की थी जिमी कार्टर ने और जो जिमी कार्टर का जो टाइम पिरियड था प्रेजिड प्रेजिडेंशल का हो था 1977 से लेके 1981 तक और आपको पता होगा इनको नोबल पीस प्राइज भी मिला है 2002 के अंदर यूएस से राश्ट्रपती के बारे में निमलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है वो आपको यहाँ पे बताना है तो देख लेते हैं किसी भी यूएस राश्ट्रपती को कभी भी द चीक है दूसरा है यहाँ पे देख लीजिए आज तक किसी को भी दोशी नहीं ठहराया गया है किसी भी यूएस राश्ट्रपती को यह बिल्कुल सही है दूसरा रिचर्ड निक्सन पर महाव्योग एक वोट से असफल हो गया था अब देखो जो आपका रिचर्ड निक्सन था उनके उपर क्या है वाटर गेट स्केंडल का केस बना था जो कि 9 अगस 1974 में इनके उपर चलाया गया था केस तो इनोंने क्या किया इनको हटाने की कोशिश की जा रही थी लेकिन इनोंने खुद ही त्याग पत्र दे दिया था तो यहाँ पे इसका सही आंसर यहाँ पे B होगा यह सही नहीं है असफल नहीं हुआ था हाला कि इनोंने क्या है खुद से त्याग पत्र दे दिया था C देखते हैं प्रतिनीदियों के सदन को महाभयोग की प्रक्रिया प्रारम करने की शक्ति है बिलकुल है बुख्य नयाधिश की अधिक्षता में सीनेर द्वारा वद का परिक्षन किया जाता है बिलकुल किया जाता है तो इसका सही आंसर है B रिचर्ड निक्सन ने त्याग नहीं है तो यहाँ पे देखिए आप सबसे पहला है बुर्जुवा मॉडल का क्या मतलब होता है बुर्जुवा मॉडल का मतलब होता है जहाँ पे कुछ लोग कुछ पूजी पती लोग किसी विकास के कारे में जुड़े होते हैं जिसे यहाँ पे देखिए विदान मंडल इक्तियार किया जाएगा उसके बाद निरंकुष मॉडल। निरंकुष मॉडल का क्या तलव है निरंकुष भूमियादी करण के नाम पर टेक्नोक्रेटिक का मतलब है तकनीकी जहां पर टकनीक यूज की जाती है तो तकनीक यूज की जाती है निंद्र राजनेतिक प्रति भागिता और उच विदेशी निवेश के अंदर और पॉपुलिस्ट मॉडल जहां पर विकास को क्या बोला जा है उन्हीं की पॉपुलरिटी होती हो वाँ पर एक्जांपल वीजे माल्या आपके अंबानी हडानी ठीक है तो यह इंडिया के अंदर क्या है पॉपुलिस्ट मॉडल तो इसका 21 का सही आंसर यहां पर होगा ए कॉश्य नमबर 22 यहां पर कुछ पुस्तके दी गई हैं उनको मैच करना है उनके लेखकों के साथ तो सबसे पहली पुस्तक है यहां पर रोबर्ट माइकल है रोबर्ट माइकल ने बुक लिखी है पॉलिटिकल पार्टी जो इन्हों ने बुक लिखी है उसके अंदर दिया है उसके बाद S.P. Huntington Samuel P. Huntington इन्होंने बुक लिखी है इन्होंने लिखी है इन्होंने लिखी है सब्सक्राइट बिल्डिंग गवर्नेंस एंड वर्ड ओर्ड इन्टिफास्ट सेंचुरी तो 22 का यहां पर करेक्ट आंसर है बी तीन चार एक दो क्रांती के विशलेशन में राजनितिक संघर्ष उपागम निमलिखिक में से किसने अपनाया था जो क्रांती का विशलेशन किया गया है उसमें पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट मॉडल यानि कि जो भी क्रांती होती है वो क्रांती कैसे होती है पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट के कारण और एक्जामपल कॉंग्रेस और बीजे की बीजेपी के विश्क कंफ्लिक्ट हो गया तभी क्रांती होगी तभी दंगा किसने की है यह बात की है चार्स टिली ने, इनकी बुक आपने देखी, मैंने पिछले कल जो बुक की वीडियो डाली थी, उसके अंदर दी है, इनकी बुक फ्रॉम मॉबलाइजेशन टू रिवोलिशन, इसमें क्या किया जाता है, पहले राजनितिक दल क्या करते हैं, मॉबलाइज करते हैं लोगों को और उसके बाद रिवोलिशन करते हैं, इनकी बुक है मॉबलाइजेशन टू रिवोलिशन चार्स टिली, यहाँ पे भी कुछ पुस्तके दी गई हैं, इसको मैच करना है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, डेवलप्मेंट एज ट्रेडम यह लिखी है, अमर्तिसेन ने और इनको इस बुक के लिए नोबल प्राइज में मिला है अर्थशाष्ट के अंदर, उसके बाद है आपका पॉलिटिकल दिमोडनाइजेशन, सोरी, पॉलिटिकल और इन चेंजिंग सोसाइटी, पॉलिटिकल और इन चेंजिंग सोसाइटी लिखी है, पॉलिटिकल और इन चेंजिंग स्योसाइटी यह यह लिखी है एस-पी हंटिंग टंडने स्पीं अंटिंगंतर ने लिखी है और डेवलेफ्मेंट एंड जा लिखी है इनको आपने अच्छे से एक बार पढ़ लेना है डेविट ए एप्टर को तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे आया है निमलिखित में से किस चिन तक ने आधोनिकी करण को तीन स्थितियों के संबन्द में परिभाशित किया मतलब मौडननाइजेशन की तीन स्थितिया इन्होंने दी है पहली स्थिति इन्होंने बताई नव प्रवरतनिय सामाजिक व्यवस्था दूसरी बताई है विवेधित नम्य सामाजिक संद्रचना तीसरी बताई है प्रवध्योगी की रूप से उन्नत विश्व में कोशल तथा ज्यान के लिए सामाजिक आधार इसका क्या मतलब है पहले का जो आपकी इन्होवेटिव सामाजिक व्यवस्था होगी ठीक है दूसरी विवेधिक और नम्य का क्या मतलब है फ्लेक्सिबल होगी उसमें कास्ट सिस्टम जैसा कोई वो नहीं होगा कि लोग इधर से उदर नहीं जा सकते अपनी कास्ट चेंड नहीं कर सकते हैं ठीक है तो और जहां पर प्रद्योगी की रूप से उन्नत होंगे वहां भी मौडर्नाइजेशन होगी तो यह बात की है डैविड ए एप्टर ने डैविड ए एप्टर ने यह मौडर्नाइजेशन का सिधान्त दिया है उसके बाद कॉशन अमर्ट यूसे के तूला में स्विजलेंड में केंदर जादा शक्तिशाली है बिल्कुल सही है स्विज सरकार को अलगाव की स्थिती में सैनिक हस्तक्षेव का अधिकार है बिल्कुल यह सैनिक हस्तक्षेव का भी अधिकार रखता है इनके संभीध हमने क्लियरली लिखा गया है नहीं यह एकात्मक नहीं है यह संगात्मक है एकात्मक ब्रिटेन के अंदर है तो उसका सही आंसर होगा एक दो तीन सही है चार गलत है Q27 यहां पर कुछ चिंतक दिये गए है और उनसे related theories दी गई है वो आपको match करनी है सबसे पहले है M.Fuku M.Fuku का मतलब है Michael Fuku Michael Fuku ने जो अवधाना दी है वो दी है बायो पावर जिसको बोला जाता है जेव शक्ती ठीक है और स्टिवन लुकस स्टिवन लुकस ने दिया है सत्ता का उग्रवादी दो तली स्टिवन caucus लुकस ने steward click ने दिया है circuits of power अवधाना circuits of power ये दिया है steward लेक ने और F नीच्शे ने दिया है way to power तो इसका correct answer है 2, 3, 4, 1 question number 28 एक दल party प्रणाली का गुण कौन सा नहीं है जहां पे सर्फ एक ही दल होगा इसको चाइना में multi party system है लेकिन एक दल का ही प्रभुत्व वहां पे रहता है तो वहां का गुण क्या है सांपरदाइक बिलकुल सही सांपरदाइक आधार पर भी एक दली विवस्था स्थापित हो सकती है अनन्यक्षेत्री वर्ध वेचारिक समर्थन बंद सत्तावादी प्रत्यक्ष कारेवाही दमनकारी संगठन बंद का मतलब यहां पे क्या है जो political system है वो अपने आप में बंद है open नहीं है सत्तावादी authoritarian शाषन हो जहां पे प्रत्यक्ष कारेवाही की जाती है तो वहां पे भी यह एकदल प्रणाली का विशेष्टा है विश्रित राष्ट्री एकीकरन समुदाय निर्माण नामबंदी यानिके mobilization बिल्कुल जहां पे diffracted system होता है या राष्ट्री एकीकरन किया जाता है समुदाय निर्माण किया जाता है या mobilization की जाती है ये भी एकदल पार्टी की विशेष्टा है लेकिन ये कभी भी व्यापक नहीं हो ये एकदल पार्टी क्योंकि इसके अंदर क्या है ब्रश्टा चार भी होता है सेवार्थ उन्मुकी तो आप होई नहीं सकते जहां पे एकदल पार्टी हो क्योंकि उनका वर्चस हुआ है, उथोरिटेरियन है वो, वहारिक समर्थन भी उनको नहीं मिलता है, लोगों को जबरदस्ति उनका समर्थन करना पड़ता है, तो इसका सही आंसर है D, एक दो तीन है, लेकिन D नहीं है, लुशन पाई के अनुसार राजनितिक विकास के संकट निमलिखित में से कौन से है? दोस्तों जो लुशन पाई ने राजनितिक विकास के संकट, छे प्रकार के संकट इन्होंने बताए हैं, जिसमें सबसे पहला एकी करण का संकट, दूसरा वितरन का संकट, तीसरा पहुँज का संकट, और चौथा सहवागिता का संकट, और पा प्रेजेंट में राजनितिक अभिजात वर्ग होते हैं उनका काम क्या होता है उनका काम होता है सिर्फ लक्षे को प्राप्त करना लक्षे मतलब सप्ता की प्राप्ती करना आर्थिक सेनिक वैग्यानिक राजनिक अभिजात वर्ग जो इकोनोमिक बेस पे बने होते हैं एलीट या सेनिक एलीट होते हैं वैग्यानिक एलीट होते हैं या फिर राजनिक एलीट होते हैं उनका काम क्या होता है उनका काम होता है अनुकूलन बनाए रखना अनुकूलन बनाए रखना इनका काम होता है उसके बाद है पुरोहित दार्शनिक शिक्षक इनका काम क्या होता है जो धर्म के आधार पे एलिट बनते हैं यह अपने लोगों को इकठा करते हैं इसको दार्शनिक शिक्षक बनाए रखने का मतलब है जो कलाकार होगा वो अपने बेटे को बनाने की कोशिश करेगा लेखक भी अपने बेटे को लेखक्षक बनाने की कोशिश करेगा मतलब यह पैटरन एक तरीके का बनाय रखने की कोशिश करते हैं तो इसका सही आंसर है एक, दो, तीन, चार इसका आंसर है एक कोशन नमर 31 भारत के संविधान की संशोधन प्रक्रिया संबंध में संविधान सभा में किसने यह कहा यह एक कोटेशन है कि हम जब की चाहते हैं यह संविधान फोस एवं इतना स्थाई जितना हम संद्रचना के रूप में इसे बना सकते हैं फिर भी संविधानों में कोई स्थाई तो नहीं होता यदि आप किसी को जड़िया स्थाई बना देते हैं तो आप राष्ट की प्रगती जीवित लोगों के विकास को रोक देते हैं यह बात कही थी संविधान सभा के अंदर जौहरलाल नहरू ने राष्टरी आपदा के दोरान निमलिखित में से कौन से किन अनुछेदों को निलंबित नहीं किया जाता है वो है अनुछेद 20 और 21 और इन संविधानिक अधिकारों को 44th Amendment 1978 के अंदर सुरक्षित किया गया था कौशन नमबर 33 निमलिखित में से किसने जे परकाश नारायन, राम मनोहर लोहिया और अन्य समाजवादियों को 1942 के आंदोलन के दोरान जापानी एजेंट कहा यह बहुत ही डीप टाइप की एक कोटेशन है 1942 के अंदर क्या होता है? दुविश्व यूद चल रहा होता है और जापान क्या कर रहा होता है? जापान अपनी territory को expand करने की कोशिश कर रहा होता है अपनी सम्राज्य वादी निती को अपनाने की कोशिश कर रहा होता है दूसरी और एकसि जो इलाइड जो forces थी जिसके अंदर Russia था जिसके अंदर America, Britain, France जैसी शक्तिया थी वो लोग क्या है जापान का विरोध कर रहे थे ठीक है जापान का वो क्या कर रहे थे विरोध कर रहे थे तो जो भारत की सामयवादी पार्टी थी उसने 1942 के अंदूलन के दोरान क्या किया उसमें भाग नहीं लिया और उन्होंने क्या बोला हम रशिया के साथ है हम USSR के साथ है अगर हम अभी इंगलेंड को यहां से भगाने की कोशिश करते हैं इसका मतलब है हम जापान के एजेंट है ठीक है अई होब आपको यह समझा आ गया होगा कोंसेप्ट जाती विवस्ता प्रारंबिक समाज का सार्थी बंद विवस्ता जहां व्यक्ति पेड़ी दर पेड़ी एक ही प्रकार का कारे करते थे और लगभग एक ही प्रकार से जीवन जीते थे बिल्कुल सही बात है यह बिल्कुल बंद वेवस्ता है इससे जिस व्यक्ति को जिस कास्ट में जिसने जनम लिया उसके बाहर जाए नहीं सकता है बिल्कुल क्लोज सिस्टम है यह ठीक है तो लोग क्या है लगबग एक परकार का जीवन जीते थे जाती परणाली अपने में सामाजिक संरचना तथा मान की धार्मिक विवहार की विशेष्टाएं समाविष्ट करती है और हिंदू जाती समाज में रह रहे व्यक्तियों के व्यक्तिकर जीवन के बारे में काफी व्यापक विचार प्रदान करती है दोस्तों यह दोनों यहाँ पर अभी कथन्वी और कारण दोनों सही है लेकिन इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पर क्या बात की जा रही है कि जाती विवस्था क्या है थी जीते थे जीते थे कि यहां पर बात की जा रही है अगर क्यों जीते थे अगर उसका यहां पर explanation होती है तो बिलकु का आंसर है बी और आर दोनों सही है लेकिन रर एकी सही व्याख्या नहीं है भारती सर्वच्य नियाल ने समयों परीं समवर्धार्निक उदार्ता और प्रमानवा धिकारों को विस्तारिच करने और उनकी सुरक्षा करने की प्रतिबद्धता प्रदर्शित करने में विफल हुआ है बिल्कुल नेगेटिव यहां पर यह बात कर रहे हैं नीचे देख लेते हैं सरवच्य नियाले ने भारत के संविधानिक लोकतंत्र को गढ़ने जो संविधानिक लोकतंत्र है उसको गढ़ने उसको आकार देने में एहम भूमी का निभाई है और अभी भी निभारा है और उससे भी परे जो की संविधान के निर्माताओं ने कलपना की थी और जो नियायाले अन्य देशों में भूमी का निभाते है विल्कुल वैसे ही भारत में निभारा है तो यह विफल नहीं हुआ है यह सफल हुआ है रीजन के अंतर यहां पर हम अगर इसको पढ़े तो यह विफल नहीं हुआ है यह सफल हुआ है फॉर एक्जामपल पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन पी इल इसका एक उधारण है जन्मीत याची का जिसके द्वारा क्या है संब्यधानिक उदारता को ज़्यादा बल दिया गया है तो यहाँ पे A गलत है और सही है इसका मतलब है C इसका correct answer है A गलत है और सही 35 जिस्ट अ मिनट्ट सोरी सी नहीं है यहाँ पे कड़ी है यह सकते है और आर सकते है थोड़ा कन्फ्यूजन होगे थी D इसका correct answer है Question 36 जनहित याचिका को निमलिखित में से कौन सा अनुप्रोजिय नहीं है पब्लिक इंट्रेस्ट निटिगेशन के लिए क्या सही नहीं है या किसके उपर पब्लिक इंट्रेस्ट निटिगेशन हम नहीं लगा सकते हैं ठीक है तो समाज के उपांतिक रित प्रती नियायबालिका का संभेधानिक दाई तो बिल्कुल जन भावना युक्त नागरिक एवन निर्धनों की और से नियायल ले जा सकते हैं निर्धन बिलकुल जा सकते हैं पब्लिक इंट्रेस्ट लेटिगेशन इसलिए लाया गया था या चिकाओं को निब्टाने में नियाय पाली का कार्यव विधिक आपचारिकताओं की अंदेखी करती है, विल्कुल आपचारिकताओं को ये अंदेखी इसमें की जाती है, इसलिए भी ये आम लोगों के काम की है, तो लोकस्त स्टेंडी के लिए ये काम नहीं आती है, उसका सही आंसर है, इसके लिए ये अन 2888 के अंदर हुआ था और इसमें मतदान की आयू 21 से अठारा की गए थी कोश्चन नमबर 38 निमलिखित में से किस अधिनियम में सिखों को विशेश निर्वाचन प्राप्थ हुआ था ये सिखों को प्राप्थ हुआ था भारे सरकार अधिनियम 1919 के तहए कोश्चन नमबर 39 निमलिखित में से किस संविधान सभा की स्मिति की अध्यक्षता जोहारलाल नहरू ने की दोस्तों संविधान सभा के अंदर टोटल 17 स्मितिया बनाई गए थी सेवंटीन स्मीतिया बनाई गई थी जिसके अंदर जोहाल लाल नहरू ने तीन स्मीतियों की अध्यक्षता की थी इसके अंदर इन्होंने संग शक्ति स्मीति दूसरा इन्होंने की थी संग्ये समविधान स्मीति और तीसरी थी राज्ये स्मीति की इन्होंने अध्यक्षता की थी इसका आपने एक बार इसका आंसर भी है इसी पर क्लिक हो रहा है भी इसका करेक्ट आंसर है question no.40 derivative discourse व्यत्पन संबाद की अवधाना निमलिखित में से किस ने दी व्यत्पन संबाद का मतलब क्या होता है? derivative discourse का मतलब क्या होता है? कि किसी दूसरे संबाद से कोई दूसरा संबाद उत्पन हो जाना ठीक है? कोई एक संबाद चल रहा था उसके अंदर से कोई दूसरा संबाद निकलता है तो ये बात की थी अपकी पार्थ चैटर जी ने Question number 41 मन्रेगा निमलखित में से किसके साथ संबंदित नहीं है रोजगार के अवसर के लिए तो है ही है क्योंकि 100 दिन का रोजगार दिलाने का वादा किया गया है गरीब भी को घटाना विल्कुल सही है विप्दा गरस्त प्रवर्शन को रोकना जो माईग्रेशन होती थी उसको रोकने के लिए भी है लेकिन क्रिशी संबंदी संकट के लिए मन्रेगा नहीं बनाया गया था हाला कि अब क्रिशी संबंदी संकट के उपर भी इसमें काम किया जा रहा है Question number 42 यहाँ पर आयोग दिये गए हैं और आयोग को आपने मुद्दों के साथ यहाँ पर कनेक्ट करना है जैसे कि महाजन आयोग महाजन आयोग बना था महाराष्ट करनाठक सीमा विबाद को लेकर श्री कृष्ण आयोग श्री कृष्ण आयोग बना था आपका तेलंग गाना का जो बुद्दा था आंतर प्रदेश के साथ उससे रिलेटिड और पुंची आयोग सब को पता है ये बना था केंदर राज्य संबंदों के लिए और सचर समीती बनाई गए थी मुस्लिम अल्फ संख्यकू के लिए तो इसका correct answer यहाँ पे है B कोश्य नंबर 43 भारत में राज्य राजनीती का अध्ययन भारत में राज्य की राजनीती का अध्ययन निमलिखित में से किसने सरोव प्रथन प्रारम किया दोस्तों जो भारत में राज्य की राजनीती राज्य मितलब भारत नहीं भारत बारत के अंदर जो तो उन राज्यों का अध्ययन सबसे पहले इकबाल नारायन ने शुरू किया 1967 के अंदर और इन्होंने बुक लिखी थी स्टेट पॉलिटिक्स इंडिया 1967 के अंदर और राज्य की राजनिती का अध्यन करने की जरूरत क्या पड़ी आपको पता है पार्टी 1984 के अंदर सबसे बड़ा विपक्षी दल था कारेकरम जन्म भूमी निमलिखित में से किस राज्ये से संबंदित है जो कारेकरम जन्म भूमी है ये आंदर प्रदेश में शुरू की गई थी आंदर प्रदेश में 1997 के अंदर इसके अंदर ये जन्म भूमी जन्म भू बाद करते थे और इसके द्वारा जनम भूमी पर श्रमदान देना श्रमदान का मतलब है अगर कोई पब्लिक वेलफेर का कारे है तो लोग फ्री में काम करेंगे तो इस टाइब का यह चला था अंदर प्रदेश के अंदर कोई नमबर 46 यहां पे उपागम दिये गए है और उपागम की विशेष्टाएं बतानी है और यह बहुत ही इजी है अगर आपको बिहेवरल लिजम पता है बियोरोक्रेसी पता है एकोलोजी पता है तो आप इसको अंडरस्टेंड कर पाओगे तो सबसे पहले यहां पे देख नोकरशाही नोकरशाही का कॉंसेप्ट मैक्स वेबर ने दिया है जिसमें उन्होंने कानूनी तरक्युक्त सक्ता नोकरशाही को बताया है पारिस्थित की उपागम FW रिक्स ने दिया है और यह क्रिशक परागमन पौद्योगी की करण के उपर आधारित है सबसे लास्ट म जन्रल सिस्टम का मतलब है समाज की जो उपर प्रणाली के रूप में प्रशाशनिक प्रणाली को देखा जाता है जिसको की ये समाज की उपर प्रणाली के रूप में प्रशाशनिक प्रणाली जिसको की FW रिक्स ने माना है साला मोडल तो 46 का correct answer यहाँ पे है B 3, 4, 1, 2 Question number 47 सरकार के तात्विक कारियों के साथ निमलिखित में से कौन सा सरुकार रखता है तात्विक कारिय का मतलब क्या है जो substantial कारिय होते है जो essential कारिय होते है जो बहुत ही जरूरी होते है वो कारिय कौन करती है Line Agency Question number 48 संगठन के चार भिन आधारों को निमलिखित में से P4 का नाम किस ने दिया यह जो P4 का सिधानत है यह Luther बुलिक ने दिया है P4 का मतलब है कि संगठन चार आधार पे बनता है जिसमें परपज, प्लानिंग, आपका प्लेस और परसोनल ठीक है तो P4 लुथर बुलिक ने यह Concert भिया है मुख्य कारियाले से सत्ता का प्षेत्री अधिकारे को प्रत्या योजन का मुख्य कारण है जो मुख्य कारियाले है वहाँ से क्या है जो निमल लेबल पे कारियाले है उनको प्रत्या योजन किया जाता है कारियों का तो ये कारिय किया जाता है ताकि जो मुख्य कारिया लिया है उसमें भीड कम हो ठीक है उसमें ज़्यादा भीड ना हो question number 50 विकास प्रशाशन की विशेशता है निमन लिखितने से कौन सी है वो आपको बतानी है दोस्तों जो विकास प्रशाशन है वो प्रशाशनिक विकास से बिलकुल अलग है विकास प्रशाशन का मतलब है जो प्रशाशन विकास के लिए किया जाता है ठीक है तो ये परिवर्तन उन्मुक है बिलकुल सही है सेवार्थी उन्मुक है मतलब क्लाइंट ओरियंटीड है बिलकुल है नागरिक प्रतिभाग की ता संबंदी orientation बिलकुल है पारिस्थितिक परिप्रेक्षिप बिलकुल है तो दोस्तों ये जो परिवर्तन विकास प्रशाशन को गोल oriented and change oriented बोला गया था विड़नर के द्वारा विड़नर ने बोला था इसको परिवर्तन उन्मुखी करन ठीक है तो 50 का correct answer यहां पर होगा दी एक दो तीन चार ये सारे विकास प्रशाशन की विशेश्टाएं हैं लोग सेवाओं के दिए निवास्थान योगेता सरोपितम इसने निरदारित की थी ये की थी United State of America ने कि जो लोग सेवाओं में जा रहे हैं वो उसी राज्ये से होने चाहिए जहां से गे यह है ग्रह मंत्रा, कारेकलाप मंत्रा ले, यानि कि Home Affair Ministry. Question number 53, बजट के एक शीर्षक से धन को उसी विभाग के दूसरे शीर्षक. अब यहाँ पे देखो, एक शीर्षक दिया है. शीर्षक, for example, यह दिया है printing के लिए. प्रिंटिंग के लिए किसी विभाग में 10 लाख रुपे रखे गए हैं, और उसी विभाग में क्या करना है? फोटो स्टेट भी करना है. दूसरा शीर्षक क्या है? फोटो स्टेट. जहाँ धन ब्याय करने की जरूरत है, मैं हस्तांत्रिक करने की प्रक्रिया कहलाती है. उसका हम क्या करेंगे? पुना वी नियोजन करेंगे उसका, यानि की हम करेंगे री एप्रोप्रियेशन. तो इसका सही आंसर है C. अगर एक ही विभाग में दूसरे कारे पर खर्च किया जाएगा, तूसे बोडेंगे वी नियोजन. अगर एक विवाग से दूसरे विवाग में पैसा भेजा जाएगा तो हस्तान तरण है, पुना आवंटन का मतलब है कि हर विवाग के लिए दोपारा से खर्चा दिया जाएगा, शेत्री आवंटन का मतलब है, सेक्टोरल हर सेक्टर में अलग से आवंटन किया जाएगा, पद प्रशाशन की बात की गई है सादिक अली समिती भारत में पंचायत प्रणाली की कारेकारिता पर रिपोर्ट देने के लिए निफ्त की गई थी यह सादिक अली जो समिती है यह भारत सरकार ने नहीं प्रणाली की थी तो यह बिल्कुल यहाँ प्रणाली के थी जीवी के राऊ समिती योजना आयोक द Qurरा निफ्थ की गई थी बिलकुल सही है, स्थानी सरकार का राज्य सूची में उलेख है। स्थानी सरकार यानि यो पंचायती राज है, वो राज्य सूची का एक भाग है। तो यहां पे एक, दो और चार बिलकुल सही है। तो एक दो चार 55 sorry एक तीन चार इसका correct answer रहें कि सादिक अधीक अलिस्मीती जो है वो राजस्थान की है तो एक तीन चार इसका correct answer है इसका correct answer है कोशन निमलिखित में से किसने नोकरशाही को संगठन का नाम दिया है जो अपनी गलतियों से सीख कर अपने विवहार को ठीक नहीं कर सकता है मतलब नोकरशाही को धीट किसने बोला है निठले जो कभी अपनी गलति से सीखते ही नहीं है अडे रहते हैं ये बात की है M. Crozier ने जो M. Crozier थे उन्होंने महादुई पीजंजाल भी बोदा है नोकरशाही को अब यापर देखो Max Weber भले ये नोकरशाही से रिनेटिड है लेकिन नोकरशाही को अच्छा मानते हैं पार्किंस और आर्केमर्टन ये भी नोकरशाही का समर्थन करते हैं लेकिन M. Crozier इसको बहुत ही गलत मानते हैं कोश्च नमबर 57 राष्ट्रे संयुक्त परामर्ष दातरी तंत्रत परिशत का अध्यक्ष कोन है इसका अध्यक्ष होता है मंत्री मंडल सचीव कोश्च नमबर 58 लोक प्रशाशन पर तमान नियंतरनों में वहाँ जो ज्यादा सतत और स्वा सुधारत है यहां है ये है कारेपालिका का नियंतरन कारे पालिका वो प्रेजिडेंट वाली कारे पालिका नहीं है या फिर जो सेंटर वाली कारे पालिका का मतलब होता है जो नियमों को लागू करता है और कंट्रोल में रखता है लोगों को विदान मंदल के द्वारा अपनी अंतरन रखने की कोशिष करोगे कानून बनाके तो कानून को मैक्सिमम लोग फोलो नहीं करते हैं न्याय-पालिका के द्वारा यानि की न्याय-पालिका क्या करेगी आपके जो भी आपने डिसिजन जिया है उसके उपर हस्तक शेप करेगी तो इसके द्वारा भी नियंतरन नहीं होगा, मीडिया द्वारा नियंतरन, कोई भी अगर प्रशाश्नी कदिकारी रष्टचार कर रहा है, तो मीडिया द्वारा उसकी पोल खोडी जाए, तो इसके द्वारा भी नियंतरन ज्यादा प्रभावी नहीं है, जितना ति कारे पाली का द्वारा न करनेती है कॉस्ट नमबर 59 कुछ वर्ष पहले भारत सरकार ने File Jumping Experiment परेज़ किया File Jumping Experiment का मतलब क्या है जैसा की Henry Fjol Henry Fjol क्या बोल रहा है थे Henry Fjol गेंग पलंग की बात करे है है यानि कि जो आपकी hierarchy है hierarchy से उठके सीधा अपने से सुपीरियर से बात करना तो कारण देख लेते हैं पदानुकरमी संदचना कार्ये पूरा करने में अनावश्यक विलम उठपन करती है बिल्कुल सही बात है क्योंकि जो हाइरर्की में है कि मैनेजर से सुपरवाइजर को की रिपोर्ट देगा सुपरव उसमें क्या है बहुंसारा विलमंभ हो जाता है इसलिए भारत सरकार में किया क्या है फाइल जंटिंग सिस्टम को अपनाया कि डरिक्ट यहां से ऋपरवाइजर मैनेजर को दे सकता है या फिर वरकर मैनेजर को दे सकता है , तो इसका सही computer and work हुआ कि यह तो बिल्कुल सही बोल रहा है ना तो यह सांविदिक है ना संवेधानिक मीकाए है लेकिन यह संसद के अधिनियम से नहीं हुआ है यह हुआ है प्रदान मंतरी की सिफारिश पे जिसको हम बोल सकते हैं एक कारे पाली का संकल्प द्वारा जोजना आयोका गठन किय गया था तो यहां पर आर बिल्कुल गलत है तो ए सत्य नेकिन आर असत्य है जी इसका करेक्ट आंसर है कोश्चन नमबर 61 आप लोगतांतरिक शांती सिधानती को किस उदार चिंतक से संबंदित करेंगे जो लोगतांतरिक शांती डेमोक्रेटिक पीस का सिधान दिया है माइकल डॉयल ने और इम्मेनुवल कांट ने भी दिया था ठेले ठीक है लिखनी इसका करेक्ट आंसर है माइकल डॉयल तो यहां से आपको पता लग रहा होगा कि दोगोजार जो अठारा जुलाई के अंदर पेपर आया कितने कोश्चन रिपीट हुए है मौर दें 60 परसेंट कोशन यहां पर रिपीट हुए है प्रीवीसर कोश्चन पेपर से कोश्चन अबन 60 नीचे दो कथन दिये गए हैं यह बूरार राट ठीक है शाषन प chickens प्रनाली वैश्वी करन की महतवप्ण विशेष्पा निरुप्वित करती है जो अब विस पौनगों में होती है उसका क्या करना है एलिवेशन उसका क्या करना है खात्मा ठीक है जो डिस अफेक्शन या डिस साटिस्फेक्शन लोगों में है उसका खात्मा की शुरुवात USA के द्वारा हेजिमोनिक प्रस्थिती तेक्षय होने तथा परयावरण यह समस्याओं के बारे में बढ़त सकता हुँड़ tremendously राचन में सब्सक्र Mawasim के समान है कि असके बारे में बात तो सकता है परनतुछ तो तू कुछ ही उसे समझते हैं मुश्ञाग समझ पाते हैं ये बात की है मौसम आइट की राजनितिक सथ्ता क्या है उछा के समाने जोसेफ नाइट के बारे में आपको बतादी जोसेफ नाई ने चेंजिंग नेचर ऑफ फर्ड पावर बुक लिखी है जिसके अंदर इन्हों ने सौफ्ट पावर की बात किये सौफ्ट पावर का कॉंसेट भी जौसेट नाई का है बहुत इंपॉर्टन कॉंसेप्ट है यहाँ पे कुछ संघर्ष हुए है इंटरनेशनल लेवल पर उसको आपने मेच करना है यहाँ पे राज्यों के साथ तो सबसे पहले यहाँ पे देखो नरी जातिये जनसंहार जो लोगों को है बहुत ही बुरी तरीके से मारा गया तो यह केस हुआ था रवांडा के अंदर जन्जापिय संघर्ष गैर राजनेतिक उदेश्यों के लिए अंतहीन हिंसा 64 64 यह हुआ था लाइबेरिया में जो गैर राजनेतिक उदेश्यों के लिए अंतहीन हिंसा यह लाइबेरिया के अंदर हुआ था और पार राष्ट्री युद्ध लड़ा गया है कोंगो में और जन्जाति संघर्ष हुआ है सोमालिया में तो इसका करेक्त आंसर यहाँ पे है एक दो चार एक तेन पॉस्चिन नमर सिक्स्टी फाइव शेष्ट्र नियंत्रण शेष्ट्र नियंत्रण और निशेष्ट्र करन समझोतों को आरूही क्रम में लिखें दोस्तों आई थिंक यह मिस्टेक हो गई थी यहाँ पर सीब्यसीनेट के द्वारा क्यूंकि डेट भी इतो उनिशुत्रानुवे में हुई है केमिकल वैपन कंवेंशन उसके बाद उटवा लेंड माइन कंवेंशन इनिशुत्रानुवे में चार और सबसे लास्त में 2002 में हुई है सोट question number 66 शीत यूद का उत्रों सरकाल एक दुरूबिय विश्व में बहुत धुरूबिय पल है ये क्या बोल रहा है कि शीत यूद जब खतम हो गया 1991 में उसके बाद क्या है एक दुरूबिय विश्व बचा था लेकिन उसमें भी बहुत धुरूबिय पल है मुमेंट क्या है बहुत धुरूबिय है क्योंकि अब अमेरिका की शक्ती नहीं रह गी ये अमेरिका का वर्चस्व नहीं रह गया है बहुत सारे क्षेत्री संगठंभी शक्ती शाली उबर कर सामने आए है अमेरिका का उत्कृष्ट अभीनेता बना हुआ है परंतु वित्य रूप से रिण में है सेन्य करण भी विस्तरित हुआ है घरेली रूप में विवाजित है और अंतराष्टे रूप में अप्रिये बना हुआ है यहाँ पे बिल्कुल सही बात कर रहा है अमेरिका की स्थिती के बारे में तो शिवतियोद में अभी हम क्या है एक ध्रुवी के साथ बहुत ध्रुवी पहले में जी रहे हैं तो इसका सही आंसर है क्योंकि अमेरिका की स्थिती अभी ठीक नहीं है इसलिए वो उतना ज्यादा शक्तिशाली नहीं है परिरोधन कंटेंट्मेंट की नीती किस ने अपनाई थी कंटेंट्मेंट की नीती अपनाई थी ट्रुमेंट ने इसको ट्रुमेंट डॉक्टरिंग भी बोला जाता है स्वरी ट्रुमेंट डॉक्टरिंग भी इसको बोला जाता है 1947 और 1947 के अंदर इन्होंने ये पॉलिसी दी थी, contentment की निती का मतलब है, जो USSR है, वो अपनी boundaries को फैला रहा था, दूसरे देशों को मतलब साम्यवादी बना रहा था, उसको रोकने का इन्होंने एक सिधांत दिया था, प्रूमेन में, किस देश में प्राकरतिक गेस का विश्व का सबसे बढ़ारी जारू, क उस तक को आपने मैच करना है, ठिंकर के साथ, तो सबसे पहली है, अहंडर्ड होरजाइन्स, इंडियन ओशन, इन दी एज ओफ ग्लोबल एंपायर, ये लिखी है, सुगातो बोसने, ये लिखी है, सुगातो बोसने, दूसरी है, ग्लोबल स्विंग स्टेट, स्टेटस, ब् आजील, इंडिया, इंडो, नेशिया, तर्की, एंड दी फ्यूचर ऑफ इंटरनेशनल ओर्डर, ये लिखी है, डेविड क्लिमेन एंवं रिचर्ट, फॉंटेन ने, उसके बाद वार इंडि इंडियन ओशन, ये लिखी है, सुगातो बोसने, वार इंडियन ओशन, बुक लिखी है, वाइस एड्मिरल विहर कुमार ने, और समुद्र मन्थन, सिनो, इंडियन राइवल्री इंडो पैसिफिक लिखी है, सी राजा मोवंडे, तो 69 का करेक्ट आंसर है, सी, दो, तीन, चार एक, कोश्चिन नमपर 70, राष्ट पती बुश द्वारा वर्ष 2002 में, अप एक्सिस ओफ इविल, एक्सिस ओफ इविल बुश ने किसको कहा था, 2002 के अंदर, इन्होंने कहा था, इराथ, इरान और उत्री, कोरिया को, एक्सिस ओफ इविल, कौश्चिन नमपर 71, सैयुक्त राष्ट रशान्ति निर्मान आयोग कब स्थापित किया गया था, दोस्तों, ये स्थापित किया गया था, 2005 के अंदर, दिसंबर 2005 के अंदर, और ये एक इंटर गौर्मेंटल आयोग है, जो की एडवाईजरी काम भी करता है, एडवाईजरी काम भी करता है, जनरल एसेंबली को, इवन के अंदर, क्षेतरी पहल के भाग के रूप में, भारत ने 2004 में ट अदभाव हुआ, उसका नाम बताईए, तो दोस्तों ये जो 2004 के अंदर बना था, ये था, बना था इसकी फुल फॉर्म होती है रीजिनल कॉपरेशन एक्रीमेंट ओन कॉमबेटिंग पाइरेसी एंड आम ड्रॉबरी अगेंस्ट शिप्स इन एशिया तो यह 2004 में बना था Q73 उस सैनिक कूतनिती का नाम बताईए जिसने बताया कि तमाम युद्ध धोके पर आधारित है और सुक्षमता तथा गुप्तता की दिव्य कला के रूप में उसकी प्रशंशा की गई है जब युद्धो की कला भी की गई है तो ये बात की है संजू ने संजू ये चाइना के एक दार्शनीक है छटी स्तादी इसापूरों के Q74 वर्ष 2002 में इराक को जाने वाले सहिंग राष्टर मॉनिटरिंग सत्यापन और निरिक्षन आयोग की अध्यक्षा करने वाले व्यक्ति का नाम बताईए दोस्तों 2002 में जो इराक के अंदर कहा जा रहा था कि वो वैपन्स बना रहा है इराक सद्दाम हुसेन हालाकि जो बाद में गलत साबित हुआ था वो किसी प्रकार का वैपन नहीं बना रहा था मास डिस्ट्रक्षन के तो उसकी अध्यक्षता की थी हैंस ब्लिंक्स ने इसी दिए इसको हैंस ब्लिंक्स निरिक्षन आयोग भी बोला जाता है एक कौश्ट नम ऊम्टी five भारत के विदेश निति को निम्ली खित मेंसे कौन सा राजल सबसे कम प्रभावित करता है नवPe को जम्मू कश्मिर तो बहुत ज्यादा प्रभावित करता है क्योंकि सीमा से लगा है पश्चिम बंगाल भी आपका बांगलादेश की सीमा से लगा है आपका तमिल नाडू बिलकुल साउथ में है समुद्र की सीमा से लगा तो यह इनको विदेशनिती का ध्यान रखना होंगे थेंक्यू ठंक्स पर वाचिंग